चो हलो अप्रीवन कैसे आप लोग आई हो आप लोग बहुत अच्छे होंगे लेकि आ गए हूं आपके लिए लास्ट शेवन डेज स्टेजी फॉर केमिस्ट्री कंपार्टमेंट एक्जाम अगर आपकी के अंदर कंपार्टमेंट आयो यह आपके किसी और भी एक्जाम के अं उनकी लें नेकली भी वेमञाता झनका थोड़ा त्मौले बचाओ बचाहँ आइं जनका रहा है यह बना हूं वीटों मैं लास्ट अ इस आंती चलों सब्सक्राव कर्या क्यों की यहाजी चनल है तो कमपार्टमेंट को सब्स्क्राइब कर रहा हैं की आईक रहा है और वीड जिल जली नंप्नेक्ट के बात करेंगे में तोड़ा हे अनहीं पहली in लुकुल कि यह स्टार्ट करते है मैं तो दो मुझे यह सभिक जी पूर्ड यहीं की पूरी मुहिऑ । इनकी गलती से कंपार्टमेंट में लग गई जिनका पूरा हो गया स्लेबस अच्छे से ठीक है सब कुछ दान है उनकी लिए करना है यह सिंपल थी बात है आपको कुछ खास नहीं करना है पस्ट पर रिवीजन करते रहना जिनका स्लेबस पूरा कंप्लीट है सब कुछ पढ़ मेरे बाई एक आपको चीज बताता हूं जिनका स्लेबस बिल्कुल भी पूरा नहीं है वो बहुत डर रहे हैं कॉंफुटेंस नहीं आ रहा है कि कंपार्टमेंट एक्जाम के लिए उन बच्चों के अंदर भी कॉंफुटेंस नहीं है मैं यह चीज देख पा रहा हूं ठीक बाई आपने त्रेबस पूरा कर लिए कंपार्टमेंट एक्जाम का मैं बोला हूं आप फंटे अट परसेंट पास हो जाओगे सारे क्षिशन कर लोगे तो बरोसा रखो लास्ट में इंपोर्टेंस बोलूंगा डॉन्ट इस्टेडी निव टॉपिक्स अब यह मत सोचना कि यान मेरा स्लेबस पुड़ा हो गुछ नया पढले तो कुछ एक्स्ट्राब लेता हूं है कोई एसस टोपिक पढ़ लेता हुँचों सायद आजाए हाट एक होता है ना बच्चे बोलते हैं थोड़ा सा ज्यादा पढ़ लेते हैं अच्छे पढ़ लेते ताकि ऐसा नाब कि तो वहता है थोड़ा बहुत बचा हुआ है उनके लिए एली चीज रिवीजन जो तुम पढत चुके हो अब इनका वही रहता है कुछ चैप्टर्प पड़ें कुछ छोड़ रखें तो जितना तुम पढ़ चुके हो जितने चैप्टर सच्छे से ठीक है और पढ़ाई भी कै आतों कि आपने थोड़ा बहुत पढ़ लिया थोड़ा पना ये आपके पास आप में प्राइब्योंगान किये होंगे को करना है जितना तुम्हों पढ़ चुके हो सबसे पहले तुसका रिवीजन हर रोज करना है आपको बहुत अच्छे से करना है बहुत इंपोरेंट है रिवीजन सबस्क्राइब दूसरी चीज मेरे तो कुछ चेप्टर बची हुए है वह भी सोचंपूरे कर लो उनके लिए बत पढ़ी चीज यह है बहले ही तुम कुछ चैप्टर छोड़के जाना के मिस्ट्री के अंदर लेकिन इंपोर्टेंट यह कि जितना भी तुम पढ़के जा रहे हो ना बहुत चीज तुम्हें अच्छे से आनी चाहिए पूरा स्लेवस करके जाओगे लेकिन अगर कुछ लिखें नहीं पाओगे तरीक से कुछ भी चीज याद नहीं रहेगी रिविजन नहीं करोगे पास नहीं हो पाओगे मेरे बाई जतना भी पढ़के जा रहे हो अच्छे से पढ़के जाओ और वही अपनी पुरानी चीज पता ही होगा फैंपल पेपर एक है यहां वही चीज लिखे हुए जितना पड़ा है उतना अच्छे से आना चाहिए मेरे भाई कोई फायदा नहीं आप पूरा स्लेवस पूरा करके जा रहे हो आपको फॉर्मला जयात नहीं है आप क्वेस्टन सॉल्प नहीं कर पार रहे हो अब आपने सब आता हो अब लेकान अब क्वेस्टन शॉल्प नहीं कर पार रहे हो तो कोई आप नहीं पूछेगा कि स्लेवस पेड़ा पूरा है की नहीं इसलिए बोलों जितना भी पड़ो अच्छे से बढ़ों इक 50% स्लेवस करके भी जाओगी तब भी पास हो जाओगी अब बात करते हैं और बच्चों की जुनों ने अभी तक पड़ा ही स्टार्ट नहीं करी कुछ नहीं पड़ा है कुछ नहीं कुछ नहीं आता जी पूरी स्ट्रेट्जी भी बताऊंगा और ध्यान देतो ना मेरे वाई सबसे पहले तो एक इंपॉर्डेंट चीज अब इसम बिल्कुल chemistry नहीं आती, compartment लगी हो, यह पास होना चाहती हो, पहली चीज, शबसे पहले आपके पास साथ दिन का समय मान के चलता हूं, ठीक है, एक सब्ता है आपके पास के बिल, शाद दिन में यह कोसित मत करना कि अभी तक कुछ नहीं आता, और अब साथ दिन में हम पूरा syllabus cover कर लेंगे, यह चीज दिमाक्स निकाल दो, अगर पहले से पढ़ा हुआ है तो बात अलग है, लेकिन अगर आप में पूरी साल कुछ नहीं पढ़ा, आपको chemistry नहीं आता, class 12 का, तो अब यह मत्या सोचना, कि last 7 days में तो हम ऐसे पढ़ेंगे, ऐसे पढ़ेंगे, पूरा syllabus पूरा कर लेंगे मेरे भाई, मैं सच बतारा, अगर तुमने last 7 days की अंदर पूरा syllabus करने की courses करी, अभी तो कुछ नहीं बढ़ा, I fail हो जाओ, हो सकती हो, क्यों, क्योंकि मुझे इतना अच्छे से पता है, कि last 7 days की अंदर तुम पूरा chemistry syllabus easily नहीं कर सकती हो, और अगर कर भी ल सब्सक्राइब कर लिया, तुमने मानलो, बंस और lecture देख ले, question solve कर लिये, भाई, रिबीजन कैसे करोगे, भाई, यह chemistry है, कोई हलवा नहीं है, चीजे तुमाग में कुसे नहीं पढ़ेंगी, बहुत तारी चीजे, प्राक्टिस करनी पढ़ेगी, थोड़ी सी, उसके लिए बंस और lecture, last seven days के अंदर, कोई भी आपको, detail में नहीं पढ़ना है, ठीक है, हर एक chapter, बंस और lecture से देखना है, जियान रखेंगे इस बाट को, ठीक है, दूसरी चीज, नौट्स का प्रेंट आउट निकलवा लेना, भाई, साथ देने दुमाए पास केबल, यह मह सोचना कि अ है, देखने के लिए, यह हरसत भाई आने का इसलिए, नहीं नहीं, रिवीजन करने के लिए, रिवीजन इस बैरी वरी इंपोर्टन, यह रिवीजन है ना जो, यह सबसे ज्यादा इंपोर्टन है, जो बंदा रिवीजन करेगा, वही अच्छे मांक्स लेकर आपाएगा, उ सबसे क्वेशन पूछे जाएंगे, तो उसके लिए करोगे, प्रिवाइग्यू, प्रिवेशन कर लो, या पर कहें, कहें तो NCRT के क्वेशन कर लो, बट मैं कहूंगा, प्रिवाइग्यू कर लो, क्योंकि प्रिवाइग्यू में NCRT बगर सब कुछ आ जाते हैं, और तूब फर्स्ट अफॉल आपको पढ़ाई स्टार्ट करनी है, समझे, तो पढ़ाई स्टार्ट कर दोगे ना, स्टेजी अपने आप खुद दिमाग में बन जाएगी, पढ़ाई करना स्टार्ट करोगे ना, तो जितनी प्रॉब्लम से ना, उनको स्वलूशन अपने आप निकलना कुछ भी पॉब्लम हो, क्या आपको हरसत की पढ़ाई भी मिले की ना, मेरे भाई, सबसे पहले इंपोर्टन चीज यही है, कि मेरे भाई, मैं हर एक बच्चे से यही चीज़ बोलना चाहता हूँ, है, तुम स्लेवस भले ही पूरा मत करो, कोई भी बच्चे हो, लेकिन, हम आई तो बेंड बच जाएगी है, हम तो पड़ भी नहीं पाएंगी पूरा, आपको एक चीज़ यहां रखना है, मिनमूम 30 का टार्गेट लेके चलना है आपको, देखो, अभी आपको जो चैमिस्टी का एक्जाम होने वाला है, वो होने वाला है 70 मार्स का, और पास होने पर एक भी कोईशन नहीं आया, वह यह तैयार हो दाना, पूरी साल तुमारी बरबाद होगी, कम ते कम 30 नंबर का टार्गेट लेके चलना है, हाल में 30 नंबर लेके आने, दिमाग में गुसेड़ लो, बैस्ट यूटूप चनल कौन सा है वह एक ही बोलूँगा, हमेसा बोल बजय के वह जाए बनतल लक्षर क्यांके मिल जाएंगे बरत पंचाल गुरुजी जाया है आजाओ ह्या चैनल पर लो, बीज़ंगे, जो भी आपको सी बही चीज मने बताई भरत पंचाल सर के चैनल पर ही जीज मिल सबने भरत पंचाल सर से पड़ी हुए है नहीं है लेकिन यह की बात बोलूगा last में मैं तुम्हें कुछ भी बोल दूँ कुछ भी बोल दूँ लेकिन जब तक पड़ोगे नहीं न कुछ नहीं होगा मैं आपको कितना ही मोटिवेट कर दूँ कुछ भी कर लूँ लेकिन एट लास्ट तुम्हें पढ़ना पड़ेगा वह यह दूसरा ओप्शन नहीं है तुम्हेर भाई पढ़ाई करना इस्टार्ट करो हसे भाई आपके साथ है जो भी प्रॉब्लम आदी आपनी जे कमेंड करो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में देक्यार बाई